जब एक ब्रोकर के पास जाते हैं तो उसकी कौन सी बात में नहीं फंसना, ये एकदम क्लियर कट बता देना।
हाँ। देखो ये बात तो आपने बड़ी ज़बरदस्त पूछी है कि सर ये प्रॉपर्टी आज ही अवेलेबल है, नहीं तो कल बिक जाएगी।
हाँ, बिल्कुल एकदम क्लियर कट।
सकते हो।
सरकार से ही फार्म हाउस लेना चाहिए, रादर फ्रॉम दी फार्मर और from the private property dealer जो कि बता रहा है, राइट?
राइट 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 राइट।
ठीक है, क्या रेट है इस वक्त फार्म हाउस का सरकार द्वारा जो आते हैं अभी रिसेंटली, जैसा आपने कभी?
देखो अभी रिसेंटली तो नहीं है, लेकिन मैं आपको बता सकता हूँ ये अप्रॉक्सीमेट 2008-9 में फार्म हाउसेस निकले थे और सेक्टर 135 की मैं बात बता रहा हूँ, मेरे को थोड़ा थोड़ा याद है, जिसमें सात से आठ हज़ार रुपये मीटर के रेट पे फार्म हाउसेज लॉन्च हुए थे।
अच्छा। अच्छा, ठीक ठीक ठीक।
दस हज़ार मीटर का एक मिनिमम फार्म हाउस था और there were number of farm houses
अब अब वो वहाँ पे लिए हुए हैं लोगों ने, और अब वहाँ क्या कीमत होगी अभी आज की तारीख में?
लोगों ने लिए हुए वहाँ पे। आज की डेट में तो वो कीमत तकरीबन साठ से सत्तर हज़ार रुपये मीटर होगी मीटर होगी।
मीटर होगी। फक। <laughs> यानी कि साठ साठ से सत्तर हज़ार रुपये मीटर भी ठीक है, इतना तो इतना तो गज का ही रेट चल रहा है आजकल यहाँ, अगर शहर में आपको प्लॉट खरीदना हो।
हाँ गज का, लेकिन वो एक्चुअली क्या प्रॉपर्टी दस हज़ार मीटर की प्रॉपर्टी है, छोटी प्रॉपर्टी नहीं है, तो करोड़ में आती है सत्तर अस्सी करोड़
और भयंकर तो कि, तो कितना हो गया? सत्तर अस्सी करोड़ का एक पड़ेगा आपको।
एक पड़ेगा खाली लैंड।
और ये <laughs> अच्छा, उसमें बना कितना भी सकते हैं, उसमें भी कोई परसेंटेज है?
नहीं देखो उसमें रेस्ट्रिक्शंस होती है, उसमें अब नॉर्म्स आते हैं, उसमें परमिशंस होती है।
अच्छा, उसमें उसमें क्या नॉर्म्स है? एक लीगल फार्म हाउस के क्या नॉर्म्स है? इलीगल के तो हमने समझ लिए।
I think दस हज़ार मीटर में आप थर्टी परसेंट तक ग्राउंड कवरेज करके आप बना सकते हैं।
तीन हज़ार मीटर, तीन हज़ार मीटर में हो गए कितने गज कुछ एक
गज में अगर मैं बात करूं तो ये तकरीबन पैंतीस सौ गज के करीब हो गया, पैंतीस सौ।
पैंतीस सौ गज, पैंतीस सौ गज में तो बहुत तगड़ा कोठी हो रही है।
जब भयंकर भयंकर कोटी।
वो जो जिसमें जिसमें रॉकी और रानी की शूटिंग हुई है, कुछ वैसी है।
हाँ बिल्कुल। अगर आपको देखो ऐसे देखना है तो आप बिल्कुल आपने सही बात बोली है।
हाँ।
आप नोएडा एक्सटेंशन में सेक्टर एक है, वहाँ पे गौर मलबरी मैंशंस हैं, वो दस हज़ार मीटर में है।
अच्छा, कौन से मेंशन है?
गौर मलबरी मैंशंस, वहाँ पर शूटिंग्स ही होती है और कई नामी मूवीज़ की शूटिंग हुई है यहाँ वहाँ का रेट अभी बीस हज़ार रुपये मीटर है, सस्ता है अभी।
अच्छा जी, हाँ। अच्छा, रेट क्या है वहाँ पे? तो, तो सस्ता ही है, अभी ले लेना चाहिए। दो चार कि, कितने मीटर खरीद सकते हैं मिनिमम?
वहाँ दस हज़ार मीटर है मिनिमम जो साइज मिनिमम।
अच्छा, मिनिमम ही दस हज़ार मीटर है, मतलब हाँ, तो ये तो बड़ी सौ डेढ़ सौ करोड़ के आदमी की बात।
ये भी अब
तो जो आदमी सौ डेढ़ सौ करोड़ की प्रॉपर्टी लेता है वो कम से कम एक हज़ार करोड़ तो उसके पास बैंक में लीगल वाइट मनी होता ही होगा, तभी तो ले पाएगा वो।
लीगल वाइट मनी है बिल्कुल, उसकी रजिस्ट्री भी होनी है, उसमें डेवलपमेंट भी होनी है।
हाँ, क्योंकि है तो सरकार द्वारा ही, और वो सारा वाइट मनी जा रहा है।
हाँ सारी वाइट मनी है।
हाँ, तो हम तो <laughs> अच्छा, आपने बेचा किसी को कोई इतना तो इतना मोटा नहीं?
नहीं अभी फार्म हाउसेज वगैरह हमने कभी ऐसे कभी सेल नहीं करे हैं।
अच्छा अच्छा अच्छा, बट मज़ा आता होगा है ये ये, ये प्रॉपर्टी लेविश लाइफ।
तो लेविश लाइफ मतलब जो पाँच सौ सात सौ हज़ार करोड़ की मतलब वर्थ रखते हैं उनके लिए तो फिर ये लाइफ ही यही है।
हाँ, यही है। राइट राइट। अच्छा, मुझे ये- मुझे मतलब सुन के मैं इमेजिन कर रहा हूँ कि ताज हाईवे पे जब जाए आदमी तो ये किधर दिखती है उसे जमीन दस हजार मीटर की?
हम्म।
क्योंकि इधर ये यहाँ तो कहीं दिखती नहीं है कहीं ऐसे।
जेपी विस्टाउन आपने सुना है?
हाँ।
जेपी विस्टाउन से लगी हुई बिल्कुल बैक साइड में है ये वाली, पीछे की तरफ में, जो यमुना के जो पुश्ता रोड है, पुश्ता रोड से पहले वहाँ पर है ये प्रॉपर्टी।
अच्छा, पीछे की तरफ बैक में। हम्म। हाँ, ठीक।
और नोएडा एक्सटेंशन में सेक्टर एक है और अब तो वहाँ पे कनेक्टिविटी भी बहुत अच्छी हो गई है, तो एंट्री करते ही सेक्टर एक में एंट्री करते ही आपको दिख जाएगी वो प्रॉपर्टी, दूर से दिख जाती है।
हाँ। लेविश प्रॉपर्टीज। अच्छा, नोएडा के अंदर पॉश एरिया जो है उसमें क्या रेट चल रहा है प्रॉपर्टी का आजकल?
देखो साढ़े साढ़े सबसे पॉश कई सारे सेक्टर्स हैं यहाँ पे, सेक्टर 41, 45, सेक्टर 50, तो यहाँ पर साढ़े तीन चार लाख रुपए मीटर का रेट है।
सबसे पॉश। आप सेक्टर बताइए पहले। ठीक है। साढ़े तीन चार लाख रुपए मीटर।
मीटर
<laughs> यानी कि तीन सौ गज का प्लॉट कितना बढ़ गया मैं तीस करोड़ के आसपास।
नहीं नहीं, 300 मीटर का प्लॉट तकरीबन आपको दस बारह करोड़ का मिले,
नहीं, दस बारह करोड़ का। उसमें घर बनेगा कम से कम, मतलब कम से कम पंद्रह करोड़, सत्रह सोलह करोड़ का है।
पंद्रह सत्रह करोड़ का
करोड़ों से नीचे की बात ही नहीं करते हम भाई, करोड़ों से नीचे की बात ही नहीं हो पा रही है।
नहीं है ही नहीं है। देखो दो साल तीन साल पहले शायद हो सकता था बातें, लेकिन अब तीन साल कोविड के बाद तो प्रॉपर्टीज़ के रेट ऐसे बूम करें, भयंकर बूम करें।
अच्छा। हाँ। एक शिकायत है आपसे, क्योंकि आपको सब पता है इसलिए शिकायत है।
बताइए। जी।
तो ये शिकायत हर उस बायर की है, मैं बता देता हूँ।
जी।
जब मार्केट में खरीदने जाते हैं तब तो रेट हाई है, और जब बेचने जाते हैं तब लो है।
नहीं देखो, ये बिल्कुल आपने बात ठीक कही है, शिकायत की बात भी ठीक कही। ये मार्केट पे भी डिपेंड करता है, उस टाइम पर भी डिपेंड करता है। आज से तीन साल पहले, चार साल पहले ये बात होती थी कि मार्केट में खरीदने जाओ
हाँ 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 हाँ।
तो महंगा है, बेचने जाओ तो, है ना। लेकिन आज मार्केट दूसरा है, वो उस टाइम बायर मार्केट थी।
अच्छा।
बायर मार्केट मीन्स बायर अपने टर्म्स पे प्रॉपर्टी बाय कर रहा था, है ना।
हम्म। हम्म।
टर्म्स पे हम कुछ भी बोलते थे कि सर रेट कम है, ज़्यादा है, तो बायर्स की मार्केट थी, तो बायर्स हम पे हावी होके बोलता था मेरे को इस रेट पे मिलती है तो बोलो, नहीं मिलती है तो मैं जा रहा हूँ, मेरे को मतलब समझ नहीं आ रहा है।
जा रहा हूँ। हाँ। हम्म।
तो फिर मार्केट में ये होता था कि ठीक है सर आप इसको बैठ के बात करते हैं, कहीं ना कहीं नेगोशिएट करके बायर्स के रेट पे कहीं ना कहीं चीज़ें आती थी।
ठीक है।
लेकिन आज का मार्केट सेलर मार्केट है। सेलर मार्केट है।
अच्छा।
आज के डेट में सेलर इतना हावी हो रखा है कि बोलते हैं मेरे रेट पे अगर कोई कस्टमर प्रॉपर्टी बाय करने आ रहा है तो फ़ोन करना, नहीं तो थैंक यू सो मच, मेरे आओगे तो गर्म चाय जरूर पिलाऊंगा।
हम्म। अच्छा।
तो मार्केट थोड़ा सा चेंज हो गया है। तो उस टाइम, लेकिन मैं अभी भी बोलूँगा क्योंकि मार्केट इतना पॉजिटिव है, गवर्नमेंट इतनी स्टेबल है, और जो डेवलपमेंट हम देख रहे हैं इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट, वो बहुत तेज़ी से चल रहा है।
हम्म।
देखो हमें नीड भी है डेवलपमेंट ग्रोथ की, हमें आगे भी बढ़ना है।
हम्म।
तो जो नई नई प्रॉपर्टीज़ आ रही हैं, अब प्रॉपर्टीज़ थोड़ी कम भी होगी। नोएडा के अंदर आप देखोगे 95% बन चुका है नोएडा, ओनली 5-7% एरिया बचा है जो इसमें डेवलपमेंट अभी बाकी है।
राइट। हम्म।
नोएडा एक्सप्रेसवे की साइड कर हम बात करते हैं। ऐसी मैं ग्रेटर नोएडा की भी बात करता हूँ तो ग्रेटर नोएडा भी ऑलमोस्ट 70-80% डेवलप हो चुका है।
हम्म।
ग्रेटर नोएडा में नोएडा एक्सटेंशन हो गया, नोएडा वेस्ट जिसको बोलते हैं, परी चौक वाला एरिया, लोग पहले ग्रेटर नोएडा उसी को समझते थे, तो वो एरिया और ये दोनों एरिया लगा के ऑलमोस्ट सेवेंटी सेवेंटी फाइव परसेंट ये भी डेवलप हो चुका है।
हम्म।
तो अब नई डेवलपिंग एरियाज जो हैं वो आनी शुरू हो गई हैं, जैसे न्यू नोएडा अभी बहुत लाइमलाइट में है।
अच्छा।
न्यू नोएडा के अंदर जो डेवलपमेंट है वो नोएडा अथॉरिटी ही करने वाली है।
न्यू नोएडा किधर पड़ता है?
न्यू नोएडा ये आप मान के चलिए जो ईस्टर्न पेरीफेरल एक्सप्रेसवे है टूवर्ड्स दादरी, उसके बियॉन्ड का जो एरिया है वो न्यू नोएडा है।
अच्छा। वो न्यू नोएडा पड़ेगा। अच्छा ठीक है और?
और ग्रेटर नोएडा का फेज़ टू भी आने वाला है, वो भी शासन ने पास कर दिया है। तो फेज़ टू आएगा ग्रेटर नोएडा का, तो उसके नए सेक्टर्स भी डेवलप होने हैं, वो भी आप गाज़ियाबाद से हापुड़ वाला साइड पकड़ के और दादरी, ये एक ट्रायंगल आप समझ लो कि इसके अंदर ग्रेटर नोएडा फेज़ टू आने वाला है।
अच्छा। अब हमारे पास तीन तरह के बायर हैं लोअर मिडिल क्लास middle class higher middle class.
जी
और वो तो दस हज़ार मीटर वाले तो हमने रखते ही नहीं अपने सामने।
जी जी
लोअर मिडिल क्लास आदमी कहाँ इन्वेस्ट करे when it comes to NCR
हाँ, देखो लोअर मिडिल क्लास के लिए अभी तक मार्केट था नोएडा एक्सटेंशन या ग्रेटर नोएडा, जो आज की डेट में वो थोड़ा सा अप हो गया मार्केट, यानी कि जो प्रॉपर्टी आपको 25 से 35 लाख रुपए की प्रॉपर्टी मिलती थी वो आज 55 से 65 लाख रुपए प्लस ओवर एंड अबव हो चुकी है।
ठीक है।
तो अभी नए सेक्टर्स जो डेवलप होने हैं तो डेफिनेटली वहाँ पर उनके पास स्कोप होगा कि वो उन सेक्टर्स के अंदर अभी लोअर मिडिल क्लास जो है वो प्रॉपर्टी बाय कर ले, या फिर गवर्नमेंट जो अपनी स्कीम में प्रॉपर्टीज़ लाती है, लेकिन फिर उसमें लिमिटेड इन्वेंट्रीज होती हैं।
हम्म।
वो प्रॉपर्टीज़ के रेट तो डेफिनेटली कम है, लेकिन वो प्राइजेस कम होने की वजह से डिमांड ज़्यादा है और तो वो कुछ ही लोग उसको बेयर कर पाते हैं। तो फिर जो प्राइवेट डेवलपर्स आ रहे हैं, प्राइवेट डेवलपर्स आज की डेट में मेरे को नहीं लगता कोई भी सात हज़ार रुपये से कम में लॉन्चिंग हो रही है।
अच्छा हम्म हम्म।
व्हेन इट्स कम टू सात हज़ार रुपये पर स्क्वायर फीट, देन जो प्राइजेज हैं प्रॉपर्टी के वो सत्तर लाख एंड अबव ही आने वाले हैं। तो फिर वो मिडिल क्लास फैमिली की रीच की प्रॉपर्टीज़ हो जाती हैं। और जैसे हम देख रहे हैं कि नोएडा भी काफ़ी सेचुरेट हो गया है प्रॉपर्टीज़ वाइज रेजिडेंट रहने के लिए, और इधर नोएडा एक्सटेंशन में भी काफ़ी फैमिलीज़ वगैरह मूव इन कर चुकी हैं। तो अब जो बिल्डर हैं, यानी कि जो कैटेगरी ए के बिल्डर हैं, उन्होंने आना शुरू कर दिया है इस मार्केट में, क्योंकि जब भीड़ दिखने लगा है, लोग बागों की रिहाइशें दिखने लगी है, मॉल्स खुल गए हैं, तो वो प्रॉपर्टी अब दो करोड़, ढाई करोड़, तीन करोड़ की प्रॉपर्टी लॉन्च करना शुरू कर दिया। अब नोएडा के अंदर ये चलन आ चुका है, जहाँ पर हमें दो करोड़ की स्टार्टिंग देखने को मिल रही है, तीन करोड़ की, सात करोड़ की लॉन्चिंग देखने को मिल रही है। तो वो लॉन्चिंग भी अब शुरू हो चुकी है यहाँ पर।
नहीं, अब कहाँ लिया जाए? जो मैं क्योंकि अक्सर अब जैसे अब जब लोग देखेंगे तो उसमें लोअर मिडिल क्लास जो लोग हैं उनको आप कहाँ से सजेस्ट करोगे कि वो यहाँ जाके अगर कुछ इन्वेस्ट कर सकते हैं आने वाले दस साल बारह साल कौन सा कौन सी जगह है?
देखो न्यू, मैं आपको बताता हूँ, अभी जो नियरेस्ट अगर मैं दिल्ली की बात करूँ तो न्यू नोएडा होगा, जहाँ पर आपको कम रेट पे प्रॉपर्टी अभी वहाँ पे देखो अ, अभी रेट चार हज़ार रुपये के अराउंड आपको मिलना चाहिए।
एनसीआर मेरठ तक भी बता सकते हो आप। हम्म। ठीक है। क्या रेट होगा वहाँ पे अभी इस वक्त? चार हज़ार रुपये गज।
चार हज़ार रुपये गज की तो मैं बात ही नहीं कर रहा मीटर मतलब स्क्वायर फीट की बात करो अपार्टमेंट की, क्योंकि देखो गवर्नमेंट का जो सर्कल रेट है, गवर्नमेंट भी पच्चीस साढ़े पच्चीस हज़ार रुपये मीटर में लॉन्च कर रही है, तो उससे नीचे प्रॉपर्टी मिलना तो मुश्किल है, उससे नीचे तो प्रॉपर्टी मिलनी ही नहीं है।
अच्छा मीटर। बात ही नहीं करते भाई। हाँ। अच्छा। ठीक है। ठीक है।
ठीक है, तो अगर या तो आप हापुड़ जा सकते हो, हापुड़ साइड में आपको प्रॉपर्टी सस्ती मिल सकती है दस बारह हज़ार रुपये मीटर की, वहाँ पर आपको दस बारह हज़ार रुपये मीटर की ज़रूर मिल सकते हैं।
अच्छा। आर ओ आई क्या रहेगा उसका फिर अगर दस बारह साल का देखें तो?
देखो दस बारह साल में मिनिमम आप समझ के चलो एनुअली आपको बारह से पंद्रह परसेंट का रिटर्न मिलना ही मिलना है।
आपकी आप ये पंद्रह परसेंट हम मान के चले आपके हिसाब से।
पंद्रह परसेंट आप मिनिमम मान के चलिए इस प्रॉपर्टी का रिटर्न।
ठीक है। और इधर आपने बताया न्यू नोएडा।
न्यू नोएडा,
न्यू नोएडा में क्या रेट बताया आपने?
देखो न्यू नोएडा में अभी थोड़ा बनने में समय लग रहा है, लेकिन गवर्नमेंट कई सारे सेक्टर्स वहाँ पर अभी ओपन करने वाली है, तो डेफिनेटली वहाँ पे पच्चीस छब्बीस हज़ार रुपये मीटर में आपको प्लॉट मिलेंगे। या फिर वहाँ पर जो प्राइवेट बिल्डर्स हैं, जो प्राइवेट जो सोसाइटीज़ हैं, प्राइवेट मीन्स जो रेरा अप्रूव सोसाइटीज़ हैं, वहाँ पर पैंतालीस पचास हज़ार रुपये का रेट अभी ऑन गोइंग है, जो भी मार्केट से में सबसे कम रेट पर अवेलेबिलिटी है।
हम्म। ठीक है एक क्विक क्विक चीज़ करते हैं ताकि आप एकदम क्विक क्विक बता देना एक मिनट के अंदर।
जी
बात ये बता दो कि जब एक ब्रोकर के पास जाते हैं तो उसकी कौन सी बात में नहीं फंसना, ये एकदम क्लियर कट बता देना।
हाँ, देखो ये बात तो आपने बड़ी ज़बरदस्त पूछी है कि सर ये प्रॉपर्टी आज ही अवेलेबल है, नहीं तो कल बिक जाएगी।
हाँ बिल्कुल एकदम क्लियर कट। ये एक तो इसमें नहीं फंसना, दूसरा red flag red flags of a boyfriend नहीं, red flags of a broker बता दो आप हमें कि ब्रोकर ये बात बोले, एक इस पर बिल्कुल यकीन नहीं करना है, आगे बढ़ते हैं, बताइए।
दूस देखो सबसे बड़ी बात तो मैंने यही बोली कि सर ये देखो प्रॉपर्टी अगर आज लोगे नहीं तो कल कोई ले जाएगा, लेकिन आज की डेट में उत्कर्ष ऐसा हो भी रहा
हाँ। ठीक है। <laughs> नहीं नहीं, ये तो सेफ साइड हो गया, ये सेफ साइड।
है, प्रॉपर्टी हो भी रही है, बिक भी रही है।
मैं ये चाहता हूँ कि लोग जब आपके पास इस आपको फ़ोन करें तो वो ट्रस्ट के साथ फ़ोन करें, जैसे करते हैं, जैसे आपकी, क्योंकि आपका जो कन्विक्शन है ना वो बहुत डिलीवरी बहुत अच्छी है, वो और लोगों की तरह नहीं है, इसीलिए।
हाँ जी जी।
चलो एक तो ये हो गया, दूसरी एक और बता दो आप।
दूसरी दूसरी बात यह है कि अगर वो अपने ही प्रोजेक्ट के बारे में सारी बातें बता रहे हैं और दूसरे प्रोजेक्ट को नेगेटिव कर रहे हैं कि जी मैं सुपीरियर बिल्डर हूँ और दूसरा बिल्डर तो बिल्कुल बेकार है, तो ऐसी बातों पे भी नहीं आना चाहिए, क्योंकि आज की डेट में हर बिल्डर जो है कि अपनी वैल्यू क्रिएट कर रहा है और रेरा में अगर आने के बाद तो हर बिल्डर को मालूम है को प्रोजेक्ट डिलीवरी देनी है, तो हमेशा उसकी इसी बात पे नहीं आना कि सिर्फ यही बिल्डर के अंदर आपको पैसे लगाने चाहिए, यही प्रॉपर्टी आपको खरीदनी चाहिए।
ठीक है, देनी ही देनी है। हम्म हम्म। ठीक है ठीक है। और अभी तो आप ये तो ये तो बच ये तो बच ये नहीं, कुछ और भी बताओ, कुछ कंट्रोवर्शियल बताओ, सच बताओ मैं आप इतने लोग बेचारे ब्रोकर के मारे घूमते हैं, कुछ तो बताना पड़ेगा। कोई ऐसी बात बताओ आप जो आ, वो बोलते हैं यकीन दिलाने के लिए सामने वाले बायर को, और बायर को उस बात पर बिल्कुल यकीन नहीं करना चाहिए।
कि तीसरी सबसे बड़ी बात तो ये बोलते हैं कि मैं बैठा हूँ ना सर।
<laughs> ठीक है, ये ठीक है।
मैं बैठा हूँ ना, हाँ, फिर आपको क्या दिक्कत है?
हाँ, ये ठीक है, ये ठीक है। तो जो ये कह रहे हैं मैं बैठा हूँ उनसे थोड़ा
<laughs> हाँ, वो बैठा बैठा कब उठ के चले आए <laughs> किसी को नहीं पता।
ठीक है, ठीक है, ये ठीक है। ठीक है, ठीक। अच्छा तो अ, अब एक अ, एक एक और एक है कि जब हम ये देखते हैं क्लोज विसिनिटी सोसाइटी जो क्लोज कॉलोनीज है गेटेड में जो कम्युनिटी कॉलोनीज हो गई एक टाइप से जिसमें एक बिल्डर ने दो सौ गज के मकान में चार फ्लैट खड़े कर दिए और वो आठ फ्लोर वाले खड़े कर दिए राइट और जिनमें बालकनी नहीं है बिछा बिछा ये सब।
हाँ, हाँ। हाँ।
अब मसला यहाँ पे उठता है क्योंकि हम तो देख रहे हैं प्रॉपर्टी को बहुत ज़्यादा बड़ा बाहर से।
हम्म।
हमने इन्वेस्ट कर दिया।
राइट.
जब हमने इन्वेस्ट करा था तो उसमें दो चीज़ें बताई गई। अब वो तो आप क्लियरफाई कर सकते हो, एक बिल्टअप एरिया और एक दूसरा एरिया कौन सा होता है?
राइट. Super area, super area and carpet area.
super area. इसमें बहुत कंफ्यूजन आता है क्योंकि वो दिख तो बड़ी रही थी, अब हम घुसे उसमें तो लिफ्ट का एरिया भी है, उसमें कारपेट एरिया भी है, उसमें आपका जो आपके घर के बाहर का एरिया है वो सब कॉमन एरिया सब है।
Right. एग्जैक्टली. Common area, balcony area सब है।
तो एक बार ये एक्सप्लेन कर दीजिए कि सौ गज का जो एरिया होता है उस पर बिल्टअप एरिया और कॉमन एरिया और कारपेट एरिया, ये ये तीन एरिया को कैसे डिफाइन करा जाता है व्हेन- जब बिल्डर से हम लेने जाते हैं।
देखो रेरा की ये बहुत स्ट्रिक्ट गाइडलाइंस आई है और in fact RERA time to time इसमें इन्फॉर्म भी करता रहता है बिल्डर्स को भी, कस्टमर्स को भी कि कोई भी प्रॉपर्टी अगर आपको आज की डेट में बेचनी है, यानी कि 2016 के बाद, तो आप कारपेट एरिया में ही बेचेंगे।
अच्छा ठीक।
कारपेट एरिया में आपको मेंशन करना पड़ेगा कि आप किसी भी फ्लैट का, किसी भी प्रॉपर्टी का कारपेट एरिया कितना दे रहे हैं।
हम्म।
कारपेट एरिया वो एरिया हो गया जो आप अपने अपार्टमेंट के अंदर घुसने के बाद यूज़ कर पाते हैं।
अ, मैं घुसा, दरवाजा खोला,
आप घुसे, दरवाज़ा खोला, दरवाजे के बाद वो एरिया जहाँ पर आप मतलब सरफेस लेवल पे कारपेट बिछा सकते हैं, जिस जिस एरिया में, बालकनी को छोड़ के, मतलब अब चार दीवारी के अंदर अंदर, जिसमें आपकी वॉल्स भी इंक्लूड नहीं होती है, जिसमें आपकी वॉल्स भी इंक्लूड नहीं होती है।
Right, हाँ। ठीक है। ठीक है। डन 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 ठीक है। ओके।
तो कारपेट एरिया वो एरिया हुआ जिसमें आप कारपेटिंग कर सकते हैं अपने मकान के अंदर, जिस ठीक है, जिसमें बालकनी का एरिया हम एक्सक्लूड कर देते हैं, वॉल्स का एरिया एक्सक्लूड कर देते हैं, और बाहर का तो कॉमन एरिया वो हम बिल्कुल ही इंक्लूड कर ही नहीं रहे हैं, वो तो पूरा एक्सक्लूडेड ही है।
हम्म।
तो वो एरिया सारा आपका कारपेट एरिया है और उसी कारपेट एरिया पे आपको उस प्रॉपर्टी को सेल करना है, मार्केटिंग करनी है और लोगों को अवेयर करना है।
अच्छा। तो अब कोई और एरिया नहीं बचा, अब सिर्फ कारपेट एरिया है।
कारपेट एरिया बचा है, कारपेट एरिया के अकॉर्डिंगली ही आपको प्राइसिंग करनी है।
अच्छा।
सुपर एरिया आपको लाने नहीं है। रेरा बोलता है सुपर एरिया मुझे नहीं पता क्या होता है।
जो जो बिल्डर सुपर एरिया बता के बेच रहे हैं, एक बार वो एक्सप्लेन करिए सुपर एरिया क्या होता है?
देखो वो सुपर एरिया जो होता था बेसिकली जब आप सोसाइटी के अंदर एंटर करते हैं, यानी कि जहाँ पर आपको सिक्योरिटी गार्ड का रूम मिलता है, उस एरिया से लेके और बेसमेंट तक जाने तक और बेसमेंट से लेके आप टॉप फ्लोर की रूफ तक जाने तक जितना भी एरिया बना हुआ है, जिसमें आपके गार्ड्स रूम हो गए, आपका डीजी रूम हो गया, आपके क्लब हाउसेज हो गए, लिफ्ट एरिया हो गया, लॉबी एरिया हो गया, और बैल्कनी एरिया हो गया और छत पे जो पानी की टंकी पड़ी है वो सारा एरिया लगा के कॉमनली डिस्ट्रीब्यूट कर लिया जाता है हर कस्टमर्स को।
हाँ। हम्म। हम्म। अच्छा।
तो कारपेट एरिया में आप ऐड कर लो अपनी वॉल्स का एरिया प्लस वो एरिया ऐड करके वो सुपर एरिया होता।
डिवाइड कर देते हैं उसे पर फ्लैट।
पर फ्लैट वो डिवाइड कर दिया तो वो ऊपर सुपर एरिया हो जाता था।
अच्छा।
तो टेक्निकली वो तीस पैंतीस परसेंट एरिया बैठता है,
और वो ज़्यादा बताते भी हैं।
बताते भी हैं। तो एक्चुअली वो बनाना भी होता है इनको। देखो तीन लेवल की पार्किंग बना दी है, नॉन कुछ ऐसे एरियाज होते हैं जो यूज़ में डायरेक्ट कस्टमर के यूज़ में नहीं होते, लेकिन उसकी डेवलपमेंट में तो लगे ही हैं। तो वो कॉमन एरिया सबके अंदर डिस्ट्रीब्यूट होके वो सुपर एरिया हो जाता है।
ठीक है।
तो हमेशा यही लोगों की शिकायत रहती है कि मैंने लिया तो 2000 स्क्वायर फीट का एरिया था, मेरे को कारपेट एरिया तो 1100-1200 स्क्वायर फीट मिला। तो वो घर में घुसने के बाद समझ आता है कि 2000 स्क्वायर फीट गया कहाँ।
ये तो बहुत तगड़ा स्कैम है कि फक मतलब 2000 स्क्वायर फीट का एरिया लेता है और डिलीवरी कितनी है कारपेट एरिया की?
हाँ, और कारपेट एरिया आपको डिलीवरी आपको सिक्सटी परसेंट की डिलीवरी है।
फक ये ये आपको थोड़ा सा और डिटेल में समझाना पड़ेगा। हम इसको साइज एक एक टू बी एच के का साइज नोएडा में अराउंड चौबीस सौ स्क्वायर फीट का होता है।
हम हज़ार स्क्वायर फीट लेके चलते हैं, हज़ार स्क्वायर फीट लेके चलते हैं।
हज़ार स्क्वायर फीट ले लेते हैं। हज़ार स्क्वायर फीट पे हमें सिर्फ छः सौ स्क्वायर फीट मिलता है।
छः सौ स्क्वायर फीट आपको कारपेट एरिया मिलेगा।
ओ फक यानी कि वो जो किचन होती है, एक एक कमरा होता है, उसके साथ एक वॉशरूम होता है, एक छोटा सा वो होता है, वो छः सौ स्क्वायर फीट है।
बस बस वो वो कारपेट छः सौ, साढ़े पाँच सौ, छः सौ स्क्वायर फीट,
अब बिल्डर आपको या ब्रोकर आपको बोलता है हज़ार, बिल्डर बोलता है हज़ार, है ना?
हज़ार स्क्वायर फीट। देखो हज़ार स्क्वायर फीट में वो अपनी अदर जो भी फैसिलिटीज़ थी, यानी कि common area, passage area, lift area, lobby area, parking के स्लॉट्स, पार्किंग के रैंप एरियाज, क्लब हाउस के एरियाज, क्लब हाउस की जो ऊपर की एमिनिटीज़ है वो, रूफ की जो एमिनिटीज़ बनाई है, वो सारे एरिया मतलब इक्वली डिस्ट्रीब्यूट कर देता है।
और सबसे मज़ेदार चीज़ ये है कि हमें उसका मेंटेनेंस भी देना पड़ता है फिर।
डेफिनेटली मेंटेनेंस
अब वो और ये बात हमें उस वक्त थोड़ा मेंटेनेंस तो हमें लगता है हम अपने फ्लैट का दे रहे हैं या जहाँ उस बेसिक एमिनिटीज़ का तो
कॉमन Utkarsh common area का देना पड़ता है।
<laughs> अच्छा और ये अ, अभी प्राइवेट प्राइवेट सोसाइटी जो है उनका बिजली भी महंगी है?
नहीं, गवर्नमेंट के रेट पे बिजली है, गवर्नमेंट के रेट।
गवर्नमेंट के रेट पे दे रहे हैं।
वो बेसिकली जो डीजल से चलने वाले डीजी जनरेटर्स जो होते हैं वो उसका थोड़ा सा मेंटेनेंस ज़्यादा पड़ता है, तो वो थोड़ी सी कॉस्टली होती है बिजली।
हम्म हम्म हम्म। तो MANISH जी बस अब ये और बता दो आप अब अगर कहीं किसी को फ्लैट लेना हो टू बी एच के और थ्री बी एच के कहाँ ले ले आंख बंद करके, क्योंकि MANISH जी कह रहे हैं क्रेडिबिलिटी आपकी, सोसाइटी आपकी।
जी। देखो अगर इन्वेस्टमेंट करना चाह रहे हैं तो अभी नोएडा एक्सप्रेसवे के बाद जो यमुना एक्सप्रेसवे है वो बहुत बूम पर आने वाला है, तो वहाँ पर स्कोप अच्छा है।
अच्छा।
या न्यू नोएडा के अंदर जो फर्दर डेवलपमेंट आ रही है वहाँ पर अभी लेने में बेनिफिट है इन टर्म्स ऑफ अप्रिसिएशन।
अच्छा।
और बाकी देखो रहने के लिए चाहिए तो यहाँ रहने के लिए हर इंडिविजुअल की अपनी एक रिक्वायरमेंट होती है कि उनकी जॉब, उनका बिजनेस कहाँ से कनेक्ट करता है, तो वो उनको नियरेस्ट जो भी प्लेस पड़ती है वो वहाँ पर प्रेफर करते हैं हमेशा लेना।
ठीक है।
लेकिन इन्वेस्टमेंट के पॉइंट ऑफ व्यू से यमुना एक्सप्रेसवे आज की डेट में काफ़ी हॉट प्रॉपर्टीज़ हैं, क्योंकि यहाँ की जो डेवलपमेंट है वो खैर वर्ल्ड क्लास लेवल की डेवलपमेंट्स आ रही हैं इधर यमुना।
यमुना पे क्या क्या आने वाला है और क्या बता दो आप।
देखो यमुना पे एक बिल्कुल नया शहर बन रहा है, बिल्कुल नया शहर।
अच्छा, और क्या रेट है वहाँ पे अभी?
आप वहाँ पे फ्लैट्स का रेट आपको पैंतालीस सौ रुपये, चार हज़ार पैंतालीस सौ रुपये स्क्वायर फीट पे प्रॉपर्टी मिल जाती है, मिल जाएगी।
मिल जाएगी। और कारपेट एरिया और
देखो अब अभी मैंने सुपर एरिया के रेट पे प्रॉपर्टी बताई है, लेकिन अब ये बहुत जल्दी आपको कारपेट एरिया के रेट पर ही प्रॉपर्टी सुनने को।
<laughs> अच्छा। यानी साढ़े छः हज़ार के आसपास।
हाँ, उसका अगर कारपेटिंग कारपेट एरिया के थ्रू प्राइसिंग देखें साढ़े छः हज़ार, लेकिन फिर वो साइज़ भी आपको हज़ार नहीं बोला जाएगा, आपको छः सौ साढ़े छः सौ ही बोला जाएगा।
तो साढ़े छः, ठीक है, ठीक है, ठीक है, डन।
हाँ।
तो यमुना पे क्या क्या बन रहा है एक बार नए शहर में इसमें?
देखो यमुना के अंदर मैं बात करूँ, यमुना एक पूरा 545 स्क्वायर किलोमीटर के अंदर शहर बस रहा है, जो फेज़ वन है।
हम्म।
फेज़ टू मिलाते हैं तो फेज़ टू तो आपको दिल्ली से भी बड़ा हो जाता है, ग्यारह सौ चौरासी स्क्वायर किलोमीटर में, दिल्ली से बड़ा एरिया
क्या बात कर रहे हो? और ये ये बन रहा है यमुना एक्सप्रेस पे।
यमुना एक्सप्रेसवे। तो यमुना एक्सप्रेसवे कहाँ से शुरू होता है मैं बताता हूँ आपको। ये गौर, ये परी चौक से पहले ही है, अप्रॉक्सीमेट एक किलोमीटर और अराउंड पैंतीस किलोमीटर तक ये पूरा का पूरा डेवलपमेंट हो रहा है, और जिसमें एशिया का सबसे बड़ा एयरपोर्ट बन रहा है, नोएडा इंटरनेशनल एयरपोर्ट, और जो नेक्स्ट ईयर अक्टूबर तक ऑपरेशनल भी होने वाला है।
हम्म।
लोगों को हमेशा लगता है कि इतनी जल्दी एयरपोर्ट कैसे बनेगा, कैसे नहीं बनेगा। तो मैं आपको बता दूं, अयोध्या में 18 महीने के अंदर एयरपोर्ट बना और फ्लाइट्स भी वहाँ पर टेक ऑफ हो गई है।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो अगर हम 18 महीने के अंदर एक इंटरनेशनल एयरपोर्ट बना सकते हैं तो यहाँ पर भी उसी टाइम फ्रेम के अंदर एयरपोर्ट बन सकता है। ये पूरे एशिया का सबसे बड़ा एयरपोर्ट बनने वाला है और वर्ल्ड का चौथे नंबर का सबसे बड़ा एयरपोर्ट है। फर्स्ट, यहाँ पर इंडिया की सबसे बड़ी फिल्म सिटी बन रही है जो 1200 एकड़ के अंदर डेवलप हो रही है। तो ये भी इसी रीजन के अंदर आ रही है। और यहाँ के जो सेक्टर्स हैं, डेडिकेटेड सेक्टर्स दिए हुए हैं जो मैन्युफैक्चरिंग के लिए दिए हुए हैं बेसिकली, जैसे टॉय पार्क है, इलेक्ट्रॉनिक पार्क है, एमएसएमई पार्क्स हैं, मेडिकल डिवाइस पार्क हैं। तो ये सारे सेक्टर्स बड़े-बड़े सेक्टर हैं। कोई 1800 एकड़ का सेक्टर है, कोई 1200 एकड़ का सेक्टर है, कोई 1600 एकड़ का सेक्टर है। तो यहाँ पर जो इंडस्ट्रीज़ हैं वो बड़े मैसिव लेवल पे इंडस्ट्रीज़ लग रही हैं और इंडस्ट्रीज़ लगनी भी शुरू हो गई हैं। पतंजलि का फूड पार्क जो बन रहा है यहाँ पे 455 एकड़ के अंदर सिर्फ एक कंपनी है, यानी कि पतंजलि इंडस्ट्रियल पार्क जो बन रहा है।
हम्म।
वीवो का इंडस्ट्रियल पार्क है 180 एकड़ के अंदर एक बन के ऑलमोस्ट तैयार हो चुका है, वो भी बहुत जल्दी ऑपरेशनल होने वाला है। तो ऐसी तमाम कंपनीज हैं यहाँ पर तो जो अपना सेटअप यहाँ कर चुकी है या करने वाली हैं।
हम्म।
और गवर्नमेंट इस चीज़ के अंदर बहुत ज़्यादा ध्यान दे रही है कि यहाँ की जो डेवलपमेंट हो रही है वो टाइमली हो।
हम्म।
तो उसके लिए उन्होंने टाइम फ्रेमिंग मतलब टाइम बाउंड चीज़ें बनाई हैं कि आपकी अलॉटमेंट के बाद आपको विद इन फाइव ईयर्स आपको अपनी जो कंपनी है वो ऑपरेशनल करनी है, यानी कि जो फैक्ट्री लगानी है, जो भी बिजनेस आपको लगाना है वो ऑपरेशनल करना है।
हम्म।
और यहाँ पर क्योंकि ये लैंड बहुत सस्ते रेट पे दी गई है, क्योंकि इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट गवर्नमेंट चाहती है इंडस्ट्रीज आए, प्रोडक्शन हो, मैन्युफैक्चरिंग हो, एम्प्लॉयमेंट जनरेट होगा।
हम्म। हम्म।
तो लोगों को इसके लिए क्या करा है गवर्नमेंट ने कि यहाँ पर एक टाइम बाउंड ये भी कर दिया कि आप 10 साल से पहले उस लैंड को नहीं बेच सकते। तो लैंड की जो ट्रेडिंग है, इंडस्ट्रियल लैंड की जो ट्रेडिंग है, वो कहीं ना कहीं कर्ब्ड हो गई, वो बिकनी बंद हो गई है।
हम्म।
तो अब जो सीरियस प्लेयर है, यानी कि सीरियस प्लेयर जिसको इंडस्ट्री लगानी है, फैक्ट्री लगानी है, कंपनी लगानी है, फिर वही प्रॉपर्टी लेके वहाँ पर काम करना शुरू कर रहा है। तो अगले पाँच से सात सालों में हमें ये जो पूरा एरिया है, मैंने आपको तीस पैंतीस किलोमीटर का जो एरिया बताया, ये काफ़ी आपको अच्छा डेवलप होता हुआ दिखेगा।
हम्म।
डेवलप होगा डेफिनेटली कंपनीज आएंगी, एम्प्लॉयमेंट आएगा, नीड्स जनरेट होंगी, फ्लैट्स की, रेजिडेंशियल्स की, अदर्स हॉस्पिटल्स भी चाहिए होंगे, स्कूल्स भी चाहिए होंगे, तमाम तरीके का ये पूरा शहर जो है और बहुत प्लान तरीके से पूरा का पूरा शहर बसा रहे हैं।
हम्म। अभी अभी पैसा लगा सकते हैं यानी कि।
अभी पैसा लगाने में फ़ायदा है क्योंकि यहाँ की प्रॉपर्टी अगले दस से पंद्रह साल तक आपको बहुत अच्छा रिटर्न देने वाली है, क्योंकि तो डेवलपिंग एरिया, डेवलपिंग शहर है पूरा का पूरा।
ठीक है। ठीक है, डन। कोई और आपको संदेश देना हो जनता के लिए तो दे दो आप।
देखो जनता के लिए मैं बोलूँगा, कहीं भी आप इन्वेस्टमेंट करना चाह रहे हो या कुछ भी आप कोई प्रॉपर्टी की सलाह चाहते हो, तो सबसे पहले उस प्रॉपर्टी का आप रेरा चेक कर सकते हो, क्योंकि रेरा ही आज की डेट में बहुत ज़्यादा स्ट्रिक्ट हो गया नॉर्म्स को लेके, मार्केटिंग को लेके। आप किस मार्केटिंग बिना रेरा के नहीं कर सकते। जो एडवर्टीजमेंट आप करना चाह रहे हैं वो आपको मतलब जो भी मार्केटिंग कर रहे हैं, यानी कि जो मैसेज आप देना चाह रहे हैं वो क्लियर होना चाहिए। आपको ल्योर करने वाला नहीं होना चाहिए कि एक के साथ एक फ्री आपने कर दिया या कुछ ऐसी मार्केटिंग कर रहे हो। तो वो अगर आपने मार्केटिंग करी है तो आपको ऑनर भी करनी पड़ेगी वो मार्केटिंग के जो भी नॉर्म्स हैं। तो वो भी रेरा उसको लेके कर रहा है। बाकी सोच समझ के इन्वेस्टमेंट करनी चाहिए।
बाकी आप तो यहाँ बैठे ही हो।
बाकी मैं तो हम तो बैठे ही हैं आपके लिए।
हाँ तो ठीक है।